हालो हाव यौल हो पॉल देंग वेल आइम तनूचा टकवाल वेलकम बैक टो मैं चैनल आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ फीमेल स्पीरिट के बाद कब प्रेगनेंट बन सकते हैं यानि फीमेल स्पीरिट के बाद कब संबंद में आने से फीमेल को 100% गर्व ठहर जाता है क्योंकि का इस आप में से कई प्रेग Economics नको पता ही नहीं होगा कि पूरे महिने में सिर्फ चे दिन में पास होते हैं जिसमें फीमेल के'' प्रेगनेंसी कन्सीव करने के चांसे बहुत ज्यादा हाई रहते अगर इन छे दिनल से अलावा अप feelings क रहते हैं तो कोई फायदा नहीं है आपको pregnancy conceive नहीं हो पाईगी तो उन दिनों को कैसे आप calculate कर सकते हैं कैसे आप पता लगा सकते हैं आसान तरीके से इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ तो उसे जाने के लिए मेरे साथ वीडियो में बने रही है और वीडियो आपको पूरे महीने में सिर्फ 6 दिन ही क्यों बोलाए कि 6 दिनों में फीमेल को pregnancy conceive हो सकती है 6 दिनों में फीमेल के pregnancy conceive करने के chances हाई रहते हैं अगर इन 6 दिनों के अलावा फीमेल संबंद में रहती है तो फीमेल को pregnancy conceive नहीं हो सकती है उसके पीछे का क्या logic है क्यों ऐसा होता है यह ज एक ovary से egg release होता है यानि follicle जब अच्छी तरीके से grow हो जाता है तो इसमें से एक mature egg release होता है और fallopian tube में 24 गंडे के लिए इंतजार करता है यानि जो egg की life होती है वो 24 गंडे की होती है egg सिर्फ 24 गंडे तक survive कर सकता है यानि जब ovary से egg release होता है फैलोपियन ट्यूब पे 24 गंटे के ले इंतजार करता है इसी प्रॉसेस को हम ovulation भी कहते हैं तो यहां पर आपको समझ आ गया होगा जो एग की life होती है वो एक दिन की होती है और best day female का माना जाता है अगर ovulation के दिन female में संबंध में रहती है तो female को 101% pregnancy conceive हो सकती है इसके अलावा guys जो sperm की life होती है अगर sperm अंदर पहुंच जाता है female की तो sperm 5 दिन तक survive कर सकता है 5 दिन तक जंदा रह सकता है sperm की life 5 दिन की होती है यानि egg की life एक दिन की sperm की life 5 दिन की तो female के पास total 6 दिन होते हैं तो best time होता है female के लिए pregnancy conceive करने का अगर ovulation के 5 दिन पहले भी female संबंध में रहे तो female के pregnancy conceive करने के chances बहुत जादा हाई रहते हैं कैसे आप इन दिनों को calculate कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझाओंगी जिससे हर एक female अपने इन दिनों को calculate कर सकती है और इन दिनों में संबंध में रहने से pregnancy भी conceive कर सकती है सबसे पहले in best days को पता लगाने के लिए female को अपनी period cycle length का पता होना चाहिए उसे कैसे calculate किया जाता है जैसे कि आप मानते या भी फरवरी चल रहा है उसी का example मैं आपको देती हूँ जैसे किसी female को एक फरवरी दो हजार बीस को period आया है और जो next period है उस female को 28 फरवरी 2020 को आता है तो guys जब आपको period हुई है वो एक फरवरी से start हुई है यानि जो next period आपको आ रही है 28 फरवरी को आएगी तो जो आपकी period cycle length है वो 28 दिन की है यानि जब से आपका period start होता है उस दिन से आपकी period cycle length count होती है अगर आपका next period 28 February को आता है तो आपकी period cycle length है वो 28 दिन की है अगर 2 March को आता है तो वो 30 दिन की हो जाती है अगर 4 को आता है तो वो 32 दिन की हो जाता है यानि आपको period cycle length calculate करते वक्त ये समझना है कि जब से आपकी period start होती है उस दिन से पहला दिन शुरू होता है और जो नेक्स्ट पीरिएड आती है उस दिन तक आपको काउंट करना है कितने दिन होते हैं वह आपकी पीरिएड साइकल लेंथ होती है वह बिल्कुल सही पीरिएड साइकल लेंथ होती है तो यहां पे आपको गलती नहीं करने है क्योंगा इस period cycle length को अगर calculate करते समय गलती करेंगे तो आपको जो सारा calculation है वो खराब हो जाएगा और आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि आपके pregnancy conceive करने के best days कौन से simply आपको कुछ ज़्यादा काम नहीं करना है simple से calculation है simple तरीके से calculate किजिए जिससे आसानी से आपको अपने best days को calculate करने है उसके लिए सबसे पहले आपको अपनी period cycle length को सही तरीके से calculate करना आना चाहिए अगर सही तरीके से period cycle length को calculate करने है तब ही जाके आप अपने best days पता लगा पाएंगे जिस टाइम आपको 101% pregnancy conceive हो सकती है तो guys जैसे के आम मानते हैं female की period cycle 25 के है तो 25 दिन के है या 20 दिन के या 32 दिन के या 35 दिन के कोई भी period cycle length की है आपको से से 14 को माइनस करना है सिर्फ 14 को ही माइनस करना है और 14 को क्यों माइनस करना है वो भी आप समझेजिए क्योंकि गईज हर एक female की चाहिए female की period साइकल रेगूलर हो या एरर्यूलर हो हर एक female का period आने से 14 दिन पहले ही ovulation होता है यानि 14 दिन पहले ही female की ovary से egg release होता है जो female के best day होता है pregnancy conceive करने का अगर ovulation day को आप calculate कर लेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपके best days कौन से है क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया है एगी की life एक दिन की होती है और sperm की life पाँच दिन की होती है ovulation के day से आपको 3-4 दिन पहले से संबंद में रहना है और उसके 2-3 दिन बाद तक संबंद में रहना है जिससे आजानी से आपको इन दिनों संबंद में रहने से pregnancy conceive हो सकती है बड़ गई यहाँ पे भी कई females के mind में question आ रहा होगा कि जो हमारी period cycle length है वो तो fluctuate करती रहती है कभी 25 को होती है कभी 28 को होती है कभी 32 को होती है तो उस case में safer side आपको अपने दसवे दिन से यानि जो आपका period cycle का 10th day है उससे 10th to 25 days तक alternate days में intercourse करना है जिससे आपका ovulation day cover हो जाएगा best days cover हो जाएगे और जिससे आपकी pregnancy conceive करने के chances बहुत जादा हाई हो जाएगे गजामपल के दौर पर मैं कुछ period cycle की length लेनी हूँ उसके according भी आपको समझा देनी हूँ माइनस करना है वो भी मैंने आपको समझा दिया है गाई तो 25 में से अगर आप 14 को माइनस करते हैं तो आपका 11 आता है ज्यानि ग्यारवे दिन पे female का ovulation day है जिन female की period cycle length 25 दिन की है ग्यारवे दिन पे female की ओविली से एग रिलीज होता है और यह best दी माना जाता है pregnancy conceive करने के लिए 101% इस दिन संबद में रहने से female को pregnancy conceive हो जाती है बड़ गाईज मैंने एक और बात आपको बताई है कि sperm की life होती है 5 दिन की एगी की life होती है एक दिन की तो छे दिन का टाइम होता है ovulation day एक हो गया तो ovulation के 4-5 दिन पहले से female को संबंद में रहना है और ovulation के 2-3 दिन तक संबंद में रहना है जिससे female का ovulation day cover हो जाएगा best days cover हो जाएगे pregnancy conceive करने के जिससे female के pregnancy conceive करने के chances भी high हो जाएगे उसी तरीके से अगर female की period cycle 28 दिन की है तो 28 में से 14 को माइनस करना है 14 आएगा 14 ovulation day हो गया ovulation day से आपको जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है 4-5 दिन पहले से संबंद में रहना है और ovulation day के 2-3 दिन बाद तक आपको संबंद में रहना है त्थी दिन की अगर आपकी period cycle लियन्त एक तो 30 में से आपको 14 को माइनस करना है तshe तीस में से 14 माइनस करना है 16, 16 ovulation day होता है उसी तरीके से 35 दिन की हैंарт तो 35 में से आपको 14 को माइनस करना है आपकाता है 21 यानि 35 दिन की period cycle में 21 दे पे ovulation day हो इसी तरीके से आप calculate करते हैं तो आसानी से आप अपना ovulation day और best days पता लगा लेंगे जिस दिनों female को आसानी से pregnancy conceive हो सकती हो इस video से आपको calculation समझ आ गई होगी और आप आसानी से calculate कर सकेंगे कि period के बात कब आपको pregnancy conceive हो सकती है कब female के pregnancy conceive करने के chances high रहते हैं तो guys यही आज का video hope कर and thanks for watching this video guys we'll see you soon in my next video till then bye